इन दिनों हरियाणा विधानसभा चुनाव प्रचार कर रहे गोविंद सिंह डोटासरा वहां अपने बयानों को लेकर चर्चा में है। देसी अंदाज में वो न सिर्फ जनता को संबोधित कर रहे हैं बल्कि पत्रकारों से बातचीत भी कर रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News। गुरुवार को हरियाणा में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब उनसे पूछा गया कि जैसे हरियाणा में भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कुमारी सेलजा के बीच सीएम बनने को खींचतान चल रही है, ऐसी लड़ाई राजस्थान में पायलट और गहलोत के बीच भी तो होती है। पत्रकारों के इस सवाल पर गोविंद सिंह डोटासरा बोले कि लड़ाई नहीं होती, उनके मन में होता है कि मैं बनूं मैं बनूं और इसमें कुछ गलत भी नहीं है। आला कमान तय करता है, बाद में ashokgehlot बने मुख्यमंत्री तो सबने माना। हरियाणा में भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कुमारी सेलजा में खींचतान की खबरें आ रही हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सेलजा कांग्रेस नेतृत्व से नाराज हैं। कहा जा रहा है कि वो विधानसभा चुनाव लड़ना चाहती थी, लेकिन पार्टी ने उन्हें टिकट नहीं दिया। एक मीडिया बातचीत में सेलजा बोली, मुझे टिकट देना या नहीं देना ये तो हाईकमान का फैसला था। पार्टी ने उकलाना में किसी और को टिकट मिल गया। बेशक मैं वहां से लड़ना चाहती थी, मैंने ये बात सार्वजनिक तौर पर भी कही थी, लेकिन ये पार्टी का फैसला था कि मुझे चुनाव ना लड़वाएं। ये भी है कि मैं चुनाव लड़ती तो पार्टी को थोड़ा ज्यादा फायदा हो जाता। गौरतलब है, हरियाणा में सिर्फ कांग्रेस ही नहीं बल्कि राजस्थान भाजपा के नेता भी प्रचार कर रहे हैं। प्रचार हरियाणा में हो रहा है, लेकिन बात राजस्थान की राजनीति की हो रही है। दो दिन पहले डोटासरा ने हरियाणा में प्रचार कर रहे राजेंद्र राठौर और हरियाणा भाजपा के प्रभारी सतीश पुनिया पर जमकर निशाना साधा था। डोटासरा बोले थे कि राठौर साहब और पुनिया जी कैसे हरियाणा में वोट मांग रहे हैं, ये मेरे समझ नहीं आता। वो जनता से क्या कह रहे हैं, बीजेपी को वोट क्यों दिया जाए? उनके मन से, उनकी आत्मा से बंद कमरे में पूछना कि आप दोनों को बीजेपी ने कितना ठगा है, बीजेपी ने आपके साथ कैसा दोगला व्यवहार किया है। क्या आप सच में बीजेपी के लिए प्रचार कर रहे हो या सिर्फ दिखावे के लिए यहाँ आए हो? मेरे लिए ये सवाल उनसे पूछ लेना, उत्तर आपको मिल जाएगा। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News। शुक्रिया।